हेलो दोस्तों निहाज किचिन विला में आप सब का सागत है और आज मैं आपको देखाने वाली हूँ किचिन और घर की कुछ ऐसी क्लीनिंग टिप्स जो आपको पूरा घर और किचिन को बहुत ही साफ सुथा रखने में बहुत ही मदद करेंगी इन टिप्स की मदद से आप अ और अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना न भूलिये वीडियो प्रीचे लाइक पतंद दपा दीचे थाइंक्यू सबसे पहली चॉपिंग बोर्ट या लगडी का हो या प्लास्टिक का हो दौनों पर ही काम करीगा जब ही हम चॉपिंग करते हैं तो हमारा बोर्ट काफी गंदा दिखने लगता है सभी बेज़िटेबल्स के कलर साजाते हैं और भी बहुत सारी गंदगी और जम्स उस पर के बाद उसको दो मिट ऐसी तरह से रखा हुआ चो दे उसके बाद उसे किसी भी नॉर्मल साबुन की मदद से या फिर पानी से आप उसको वाश कर लें वह एक्दम रेडी है चमतार है नमसेकिं और वोर्टर जग जिसमें आप पानी करम करते हैं आप इसमें रिली पानी प जग थोड़ा जयादा गरम होना है तो पानी पूरा उपर तक भरकर डाली है और कम है तो आप थोड़ा नीचे तक भी डाल सकते हैं एक टूकर नेभू कर डाले पानी को गरम होने देए पानी में जब बॉयल आ जाए उसके बाद नीज Наबू से निकालकर उस नीबू से ही आप जग को उपर और नीचे पूरी तरह से साफ कर सकते हैं और आपका जग एक दम जम फ्री हो चुका है, क्लीन हो चुका है और यह दोबारा यूज़ करने के लिए बिल्कुल तयार है, अब इसका यह पानी फेकते हैं, और साधा पानी से इक बार इसको तो लें कई बार होता है कि किचिन में इस तरह की बहुत सारे बॉक्स होते हैं हमारे पास या पर इस तरह की ढखन होते हैं, जिन पर यह स्टीकर होते हैं यह आसानी से नहीं चुलते हैं इन्हें अटाने के लिए आप गुञूना पाने लें उसमें थोड़ी देर के लिए अपने धकन को डिप करके रग दें आपको 2 मिट के लिए धकन को छोड़ना है या फिर डबबे को छोड़ना है। और उसके बाद आप डिस्वोप की मदद से इसको बस हल्के हाथ से क्लीन करें देखे बिल्कुल साफ हो गया है यह लाइटर जो हम सबसे जादा यस करते हैं बहुत सारे जंक्त होते हैं बहुत शेक्नाइगी वर जाथ जाते है बहुत ही आसान सी टैप अब fir आप डाण कुछ भी ले सकते हैं कॉट्न पर लगाए और इसे क्लीनक कर लीजिए सारे के सारे जंक्त भी निकल जाएगे और जो यह देखे। यहां कि चमख की बापस आगई है। अक्सर होता है कि वी किचन बडू पर कहीते से हाथद लगते हैं और नहीं हाथилरे निथे हैं किचन पर पर ही कि गुगती हैं से बड़ बैस्ट है और लगता खाया यह कानर पर क säस को चनित पर अब ऑपामाइए और उसको एक साफ कपड़े से पहुंसे, आपके सारी के सारी बटन और बूर्ड एक्टम क्लीन है, कई बार होता है कि हमारा कोई फोन आ गया है, या फोन पर बात कर रहे हैं, कि जिनमें हम फोन यूज कर रहे हैं, इस पर हमारी बहुत ही गंदी हो जाती है, और फोन ही कैसी च यह है blender, blender और mixi, इसको हम बहुत जादा ही यूज करते हैं, इसके बाहर से तो हमेशा साफ रखते रहते हैं, लेकिन इसके अंदर भी प्यता हो जाते हैं, germs, विकॉस खाने के काफी सारे जो छोटी-छोटी टुकड़े होते हैं उसके अंदर, चले जाते हैं, गेट जाते है इसके लिए बैस्ट है कि आप थोड़ा सा बिनेगर निकालें गटूरी में, एक स्पंच पर थोड़ा बिनेगर लेकर इसको साफ करते हैं. कोई भी टैप इस तरह के पानी के टैप होती हैं, उन पर बहुत सारा जमा हो जाता है, कुछ ना कुछ पानी के निशान या पर कुछ गदिकी सी, तो पानी के सारे हार्ड निशान निकालने के लिए निवट पर थोड़ा सा नमक लेकर इसको अच्छे से रब करें, दो से तीर लेकर मल बॉर्टर या बांब वाटर कि साथ हो दिन, नॉन स्टिक पैन, केशिन में बहुत सारे नॉन स्टिक पैन होते हैं, कड़ाई होती हैं और जब हम कोई यूज करते हैं उसके बाद, जब यह साफकोनी के बार आती है, कुछ पीयदियां हमोंपर डिफड इप्र फ्र किसी भी कपड़े पर लेका उसे साफ कर लिए उसकी चिक नहीं पूरी तरह से निकल जाएगी यह देखे बिल्कुल साइड से भी निकल जाएगी जो भी लेयर जमती है वो निकल जाएगी वो ब्लैक है तो इस पर नहीं दिख रहा है मैं आपको दूसरे नौन इस्टिक पैट पर दिखाती हूँ यह बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो जाएगा और कोई भी लेयर इस पर नहीं आएगी और आपकी चमक आपके पैल की चमक इताम बर करा रहेगी आप उसके लिए यूज़ करें थोड़ा सा कॉल्खेट माइक्रोवेब माइक्रोवेब में हम अकसर कुछ ना कुछ बनाते रहते हैं और खानी की रुखने किरते रहते हैं तो उसके लिए माइक्रोवेब बावल में थोड़ा सा पाई डाल कर जो खाली नीबू के चिलके हैं उनको डालने उसके साथ ही माइक्रोवेब को तीन से च एसे टेक एसे उसको जम फ्री तो बनाईगी ही और जो भी उस पर ओय जमा हुआ है वो मेल्ट हो जाएगा वह आप उसे गिले कपड़े से परॉषने वो सारा का सारा बाहर आजाएगा और आपका माइक्रोवेब एक तम क्लीन होका जम फ्री भी हो जाएगा तो यह एक बहुत ही अच्छे टेप है आप इसको ज़रूरी यूज करके देखें इसे आप साइट से माइक्रोवेब को उपर से क्लीन करने के लिए नीचे से और साइट के डोर्स बटन सब कुछ क्लीन करने के यूज कर सकते हैं अक्सर होता है कि जब हम किचिन में कुछ खाना बना रहे हैं तो कुछ ओई या कोई चिकनई हमारे कप्रोपर आ जाती है या किसी और चीज पर गेड़ जाती है तो तुरंग की तुरंद उस पर कोई भी टैलकम पाउडर डाल दें टैलकम पाउडर उस चीज की चिकनई को तुरंद सोग कर लेगा उसके बाद हलकी गुलगुने पानी से आप उसको वाश कर दें कपड़े पर तेल का कोई भी निशान नहीं रहेगा और आपका कपड़ा एकदम नया और साब देखने लगेगा यह देखिए मेनिया पर एक शर्ट आपको इस तरह से वाश करके भी देखाई है जिस पर से तेल का पूरा निशान एक तम निकाल जाएगा अब कुछ ऐसी टेप जो आप डेली में भी बना कर रख सकते हैं या यूज़ कर सकते हैं यह मेरे पाल दोड़कर मेनिस मिझाला विनिकर और एक बड़ा चमल जाला है बेकिंग सोडा आप चाहें तो इसको स्प्रे बोटर में रख सकते हैं या फिर चाहें तो इस पंज की तरह से बनाकर रख सकते हैं यह आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा आपकी पूरी किजिन को क्लीन करने में और चिकनाई को अटाने में बहुत ही मददकार होता है गैस स्टोप के आसपास कई बारज़ा होता है कि चिकनाई की वज़ज से या किसी और रिजन की वज़ज से आपको कुछ काला पन जमा होने लगता है तो आप इस तरह का एक पैल ले उस पर पहले इसको लगा दे और थोड़ी देर के लिए इसको छोड़े उसके बाद आप किसी भी हलके कपड़े से या फिर स्टील के जूने से उस पार्ट को हलका सब खेज दे और जो भी काला पनोगा वो बिलकुल साफ हो जाएगा और खाने का इटम बनाते हैं किचिन टाइल बहुत ही गंदे हो जाते हैं उस पर एक चिकनाई एक खटी होने लगते है उसके लिए भी विनिगा और सोड़ी का यह स्पंच बहुत ही बहतर है इसे आप डेली में यूज कर सकते हैं आप इसको ले और एक साइड से अपने टाइल पर सफाई की तरह से करते हुए आजएं यह उसमें कोई भी लाइन्स है या किनारी है उनको इजीली उसी वे में बर्टिकली या फिर होरी जर्टली क्लीन करें वो पूरी तरह से चमुकदार और नहीं हो जाएंगे जब पूरी सफाई के बाद इसे सपंच को क्लीन करने के बारे हो तो आप इसको सिंक में अच्छे से दोले और इसे डाली में डाल दें खटा करके इससे होगा यह कि जो भी आपकी ब्लॉकेस ड्रेन है या चौक नाली है उसके उपर डाल दें करम पानी थोड़ा सा वो पूरीता से खुल जाएगी